अच्छा अब यह हमारे बस टाइम लाइन थी 1950 तद ठीक है उसके बाद 1951 की तरफ आएंगे उसके क्या कर दो क्या वह हमारे बस टाइम लाइन के बाद रूवरे लाइन थी तरफ प्राइम स्टाइम लाइन थीक है कि तुछ फेबुरी नाइटीन फिफ्टी वन को कि क्या होता है चोद्री रह्मत अली की डेंट हो जाती है ठीक है 12 फेबुरी को चोद्री रह्मत अली की डेंट हो जाती है अब देख रहे हैं यहां से मुसल्मानों का जो लीडर्शिप जो है ना वो गैप वाक्यूम कैसे क्रिडिट होता है नाइटीन फिफ्टी वन में इनकी ड़त दो जाती है ठीक है उसके बाद क्या होता है कि क्विश्छीफ्टूबर नाइन्टीन फिफ्टी वन को लाकत अली कवान इस से पहले कोड़ करते हैं मों करते हैं कि 8 सेप्टम्बर में गांना 8 सेप्टम्बर को क्या हमता है 8 सेप्टम्बर को लायकत नहरू पैक्ट होता है ठीक है कि मामनोर्टी का प्ररॉब्म को सॉल्व करने के लिए पैक्ट होता है लाकत नहरू पैक्त होता है, लैक्त नहरू पैक्ट होता है, to resolve क्या मानोर्टी प्रउब्लम, अच्छा उसके बाद क्या होता है 16 16 जो अक्टूबर होता है ठीक है उसको लेकत अलिखान को भी असेसिनेट कर दिया जोता है 16 अक्टूबर आसेसि नेशन आप अमेकत पलिखार ओंक्टूबर तो यह जाता है 16 October को यह हो जाता है हसत मोहनी मौलाना हसत मोहनी की भी डेथ हो जाती है अच्छे इसका रियल नेम भी जड़ा गूगल कर दें सेद मेदी कुछ इनका नाम था साथ सद वह भी नोट कर लें 1951 में क्या होता है के हसत मोहनी की डेथ हो जाती है कि मौलाना हसत मौहनी की और फर्स्सेंस भी होतने पकिस्तान में 1951 में है अब 1952 की टरफ आते हैं 1952 में क्या होता है कि यूएन सेकैर्टी कॉंसल पकिस्तान जो नन-पर्म 기대 होता है और उनकी बीच मेंच हों जो हुद रखायम इन और सबस्तान अजद्ट हो तो 1952 में पाकिस्तान है वो किसका मेंबर बन जाता है स्कूर्टी काऊंसल यूए यूए नो के स्कूर्टी काऊंसल है उसका मेंबर बन जाता है को वूं सा नॉन पर्म कि इसका वेंबर बन जाता है पाकिस्तान अच्छा मैं फिफ्टी टू में फैदर क्या होता है फैंटीन फिफ्टी टू की अगर हम बात करें तो एक ये काम हो गया 1953 में नैंटीन फिफ्टी ट्री में लाओर में मर्शला लगा देते हैं 1953 मर्शला वाज इंपोज्ड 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 इंपोज् 24th October 1954 24th October 24th October first constitutional assembly होती है उसको dissolve कर दिया जाता है first constitutional assembly जो होती है कि वास्टिजॉल्ट को फिर्ट कॉंस्ट्रेशन इसंट्री ऑफ पाकिस्तान जोती है उसको डिजॉल्ट कर भी आ जाता है पिर 1955 में क्या होता है कि चोद्री मौमद अली जोता है वो कौन बन जाता है पक्स्तान का प्रैमिनिस्टर बन जाता है ठीक हो गया चोद्री मौमद अली कब बनता है 10 अगस्त 1955 अचा इसको रिवाइस कर लेते हैं 1951 में क्या होता है 12 फेबरी 1951 में चोद्री मतली की रहत हो जाती है इड़ सप्टमबर 1951 को लेकत नेरू पैक्ट होता है कि इसमें हम मैनावटी के प्रॉब्लम को रिजॉल्फ करें 16 अक्टूबर ऐसी सिसिनेशन हो जाती है लेकत अली खान की 1951 में मौलाना हस्त मौमानी की डथ हो जाती 1951 में इसका रियल नेम मुझे किसे नहीं नहीं बताया है मैंने का गूगल करके मुझे भी बताया है सेयद महिदी कुछ है इनका सलना और फर्स सेंसिस होते है 1951 फिर 1952 की बात करें तो स्कूर्टी कॉंसल आफ यूए नो का मेंबर बन जाता है नॉन पर्मेंट मेंबर जोता हो प अच्छा स्यद था कुछ सेद फजल फजल असन फजल असन वजर्ट मौली का रियल नेम है सेद फजल नेम है रियल नेम है किसका मौला हस्त मौली का अच्छा पिर 1953 में क्या हो जाता है मार्शलाइम पोस्ट कर देते हैं लावर में 6 मार्च 1953 को फिर 24 अक्टूबर में फिर्स्ट कंस्टूटूइंट इसम्मली जो होती है पकिस्तान की उसको डिजॉल्व कर दिया जाता है फिर अभी आगे जाते हैं ठीक है है अच्छा इस नाइटीन फिफ्टी फोर में क्या होता है बता जीए कि फर्स्ट कंस्टूशन इसम्मली जोती है उसको डिजॉल्व कर देतें सब्सक्राइब चौदरी जोता है किया अबट प्रैम मिनिस्टर रोप जाते हैं अच्छा अच्छा यह हो गया उसके बाद क्या हो जाता है कि 1955 में 14 तक्तूबर 1955 में वन यूनिट का क्याम होता है 14 तक्तूबर 1955 ठीक है प्रिएशन आफ वन उनिट क्रिएशन ऑफ वन यूनिट क्रिएशन आफ वन यूनिट पर उसके बाद पकिस्तान बिकाम इस्लामिक रिपब्लिक कौन से आइन के तैट हुआ तो यह सी क्यूंज आथा ठीक है 1956 में पकिस्तान क्या वन इस्लामिक रिपब्लिक इस्लामिक रिपब्लिक आफ पाकिस्तान वर कभ दिया गया था 23rd March अच्छा जी 1956 में यह हुआ और नाइटीन फिफ्ट इसी डेड़ को सिकंदर मिर्जा जोता है वह पकिस्तान का फर्स्ट प्रेजिटेंट बन जाता है ठीक है फर्स्ट प्रेजिटेंट आफ पाकिस्तान सिकंदर मिर्जा इसी 23rd March 1956 में इसकंदर मिर्जा प्रेजिटेंट बन जाता है अच्छा जी यह हुआ फिर उसके बाद क्या उता है 1956 में मौलाना जफर इली खाम जो है उनकी डेट हो जाती है ठीक है कब होती है 27 नवंबर को 27 नवंबर देट आँ जफानली खाम जोड़ा जोड़ने कि जोन्सक्राइड किसने किया था वैसे है कि बताएए नाइटीन फिफ्टी सिक्स की जो कॉर्स्टुशन आपसको अब्रुगेट किस ने किया था इसको सिकंदर मिर्जा ने ठीक है और इसमली इसको डिजॉल्फ कर दिया था उस दिन हम लोग पढ़ रहे थे करते हैं फिर उसके बाद हम नहीं मतलब अमेंडमेंट्स पढ़ते ने तो इसमें क्या होता था रिवास्ट छोड़ा सा करार हो उसमें यह चीज़ होती थी कि जो पावर उती थी कि वो डिसॉल्फ कर देता और वो जो है आएन में यह आमेंडमेंट्स कर देता था था मतलब 73 क दे मताब देने का ह्तार होता है प्रेज्टर को बाट वह क्या कर त właści lou एंग्र सी कर देते ओर उसको रिपंदे ken्त कर दें से के वह पीजडरल्ब कर सकता आप सुम्री को तो सिकंदर मिर्जा फुर्स स्ट प्रेजिडट ताथ उसने इसने खिंब इंगा शीक्सिक्सिल्ट को न कि वार अब्रोगेटिट वाए इसकंदर में लुड़ा हुआ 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 है कि अध्यूबर को क्या होता है ठीक है अध्यूबर को यह हो जाता है कि मार्शल लाइंपोस्ट कर देता है ठीक है अब यह यहां पर मुझे भी किन्फीजन हो रही है ठीक है कि अध्यूबर को मार्शल लाइंपोस्ट कर देता मार्शल लाइंपोस्ट कर देता यूब खान ने किया था या सिकंदर मिर्दा ने किया था एक मिन लेट में ग्रॉस चेक इट इसको ग्रॉस चेक था रहे तो इसको ग्रॉस चेक था रहे तो